हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं भाई, यह है ताज़ी जड़ी बूटियाँ। इसके इस्तेमाल से आपके बॉडी में किसी प्रकार का भी प्रॉब्लम भाई, जैसे बचपन में गलतियाँ जो किए रहते हैं तो उनके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाते हैं भाई, और मौसम चेंज होने पर भी प्रॉब्लम आते रहता है, तो उनके लिए ये है भाई जड़ी बूटियाँ। सबसे पहले आप लोगों को मैं जड़ी बूटियाँ दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोग को भी लगे भाई कि ये जड़ी बूटियाँ क्या क्या क्वालिटी है भाई। अगर आप ताज़ी जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल कर रहे हैं ना भाई, तो वो हंड्रेड परसेंट काम करेगा। आप चाहे जहाँ से ले रहे हों, हाँ, चाहे ऐसे ताज़ी जड़ी बूटियाँ जो साबुत हों या पाउडर फॉर्म में हो, बस ताज़ी रहना चाहिए भाई। वो ऐसा नहीं कि काम नहीं करेगा भाई, काम करेगा बहुत अच्छी तरह का, हंड्रेड परसेंट काम करेगा भाई। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं जो कि आप लोग के सामने भाई। और सबसे पहले मैं शुरुआत इन्हीं चीज़ों से किया था भाई, जो मेरे अंदर जो कमजोरियां था, जो गलती की वजह से मेरी बॉडी में जो भी गलतियां आया था भाई, जो भी प्रॉब्लम आया था गलती की वजह से, तो इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल धीरे धीरे करके भाई मेरा प्रॉब्लम अब तो ठीक हो चुका है। और ऐसा नहीं कि मैं कहीं भी दवा नहीं की लिया हूँ, बहुत जगह लिया हूँ। और सबसे शुरुआत मेरा कंट्रोल किया था भाई, ये सब चीज़ चीज़ें किए हैं। और ऐसा नहीं कि खाली इतने ही जड़ी बूटियाँ हैं भाई, बहुत सारे जड़ी बूटियाँ, बहुत सारे। आप जितने भी जगह जाओगे भाई, आप वहाँ इस सब चीज़ को डिफरेंट मिलेगा दवा का। कुछ चीज़ें कॉमन रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन रहता है और कुछ डिफरेंट रहता है। ऐसा नहीं कि सबके पास यही सब जड़ी बूटियाँ, नहीं भाई, सबके पास डिफरेंट है। डिफरेंट इस वजह से है, अगर लोगों के प्रॉब्लम सुन के उसी के आधार पर उनको जो मर्ज है, जैसे हड्डी में दर्द है, जिनका कट कट की आवाज़ आता है, जिनका पेट की समस्या है, जिनका आँख की प्रॉब्लम है, उसी अनुसार उनके जड़ी बूटियाँ मिलाया जाएगा तो भाई उनका प्रॉब्लम ऐसा नहीं कि नहीं ठीक होने वाला है। जो प्रॉब्लम ज़्यादा है भाई तो उनके लिए उस चीज़ की जड़ी बूटी की मात्रा बढ़ा दिया जाता है या एक्स्ट्रा डाला जाता है प्रॉब्लम के सुन के भाई। ये देखिए क्वालिटी देख लीजिए, देख लीजिए भाई, वो सतावर है, सॉरी वो श्वेत मुसली है। ये देखिए हर तरह का है भाई जड़ी बूटियाँ। ये देखिए, ये नहीं कि आ, एक ही है और इतने ही हैं हर बार, बहुत सारे जड़ी बूटियाँ भाई, बहुत सारे, ठीक है ना। आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए काफ़ी हैं भाई। ऐसा नहीं कि आ, आप एक ही जड़ी बूटियाँ का खा खा के खा खा के आप उसको अपनी प्रॉब्लम जो बचपन में गलतियाँ किए रहते हैं भाई वो ठीक हो सके, ऐसा नहीं भाई। ये कौच के बीच है, ये देख लीजिए। ऐसा नहीं कि भाई आ, हम ख़राब चीज़ें जो ख़राब रहता है उनको इस तरह भाई इनको फेंक दिया जाता है ना, बिल्कुल छांट के भाई इस सब को इस्तेमाल किया जाता है भाई। अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करने पर भाई वो ऐसा नहीं कि ये काम नहीं करेगा, हंड्रेड परसेंट काम करेगा भाई। सबसे शुरुआत मैं इन्हीं चीज़ों से किया था भाई। लोगों का जो प्रॉब्लम भाई आ, अगर वो अपना प्रॉब्लम ठीक करना चाहते हैं भाई तो ताज़ी जड़ी बूटियाँ कहीं से भी लेंगे ना, कहीं से भी ताज़ी रहेगा तो वो काम करेगा। अगर लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा, तो उनको वक्त लगेगा। आ, ऐसा नहीं कि वो चीज़ प्रॉब्लम जो हमारे बचपन की गलतियों की वजह से आ गया है, ऐसा नहीं कि वो नहीं जाने वाला भाई, जाएगा, लेकिन उसके लिए परहेज करना पड़ेगा, ठीक ना। जिनको शादी हो गया है तो उनको भी परहेज करने करना पड़ेगा, और जिनको शादी नहीं हुआ है तो भाई उनको भी परहेज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि भाई बिना परहेज के कोई भी चीज़ ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है। और भाई ये देखिए ताज़ी जड़ी बूटियाँ भाई बिल्कुल फ्रेश है। जिनको प्रॉब्लम रहता है भाई, जैसे बचपन में गलतियाँ कर देते भाई, उनका साइज छोटा पतला ये हो जाता है, हाँ, और तनाव नहीं आता, लेफ़्ट राइट जैसे फ्रेश होने के लिए बैठोगे तब भी कतरा आएगा, या लेफ़्ट राइट मुड़ जाएगा दर पर से, क्योंकि हमारा यार इतनी गलतियाँ कर कर देते हैं या इतनी गर्म चीज़ें खा लेते हैं या इतने हमारे अंदर जो हीटनेस हो जाता है भाई, उसकी वजह से बिना सपने का भी नाइटफॉल होने लगता है और सपने से भी होता है। तो हमारे बिना सपने का प्रॉब्लम भाई यही है कि हीटनेस हो जाता है, इस वजह से बिना सपने से होता है। जो कतरा आने लगता है, हम कतरा जैसे पेशाब कर रहे हैं तो उसके साथ कतरा निकलता है, जो हमारा प्रोस्टेट ग्लैंड कमज़ोर हो, हो जाता है ना भाई, उसी के कारण से हमारा जो पेशाब के साथ निकल निकलना शुरू हो जाता है भाई। ये पहले निकलेगा या बाद में निकलेगा, और उसको ठीक करने के लिए भाई ये सब चीज़ जड़ी बूटियाँ ताज़ी और ठंडी जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल करोगे भाई, वो धीरे धीरे कंट्रोल होगा और और काफ़ी वक्त तक खाते रहोगे तो एकदम से ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं कि हम दवा भी कर रहे हैं और गर्म चीज़ें खा रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, जो अपनी मैं अपने प्रॉब्लम के अनुसार मैं बता रहा हूँ भाई। ऐसा नहीं कि ये सब चीज़ को बिना परहेज के ठीक कर लें। हमारा जैसे हाथ पैर काँपना है, वीर पतला है, टाइमिंग ख़राब है और बाल झड़ रहे हैं या पेट साफ़ नहीं हो रहा है या आ, आ, जो प्रॉब्लम हमारा टेस्टीज एनी टाइम लटकता रहता है, जो गोलियां वो लटकता रहता है, वह अनचाही गर्मी की वजह से है, उसके वजह से हमें प्रॉब्लम होता रहता है, उसको ठीक करने लिए ये जड़ी बूटियां हैं भाई आप लोगों के सामने।